इस चित्र में देखिए, यहाँ पे दो नारंगी रंग के गोले दिखाई दे रहे हैं। इस गोले से ये गोला हमें बड़े आकार का दिखाई देता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस नारंगी गोले के बगल में जो ये नीले रंग के बड़े-बड़े आकार के गोले दिखाई दे रहे हैं, इसके वजह से ये नारंगी रंग का गोला छोटे आकार का दिखता है। और यहाँ पे इस नारंगी गोले के बगल में छोटे आकार के नीले रंग के गोले जो दिखाई दिए गए हैं, उसके वजह से ये गोला बड़े आकार का दिखाई देता है। यहाँ पे तीन रेखाएं दी हुई है। ऊपर वाली रेखा छोटी लगती है और सबसे नीचे वाली रेखा लंबाई में बड़ी लगती है, लेकिन ऐसा नहीं है। इन तीनों रेखाओं की लंबाई एक समान है। ये और एक मज़ेदार चित्र हम देखेंगे। ये भी Optical Illusion का ही एक एग्जाम्पल है। इस चित्र में ये जो आप रेखाएं दिख, देख रहे हो वो टेढ़ी निकाली हुई है, ऐसे दिखेंगे, लेकिन ये सारी रेखाएं एक दूसरे से समानांतर ही है। इस चित्र में ये सारी रेखाएं एक दूसरे से कम ज़्यादा अंतर पे निकाली गई है, ऐसा हमें लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये सारी रेखाएं एक दूसरे से बिल्कुल समानांतर है। इस चित्र में लाइफ, ये एक अंग्रेजी वर्ड छपा हुआ है। इसका अगर हम हर एक अक्षर देखेंगे, एल या आई या एफ या ई, ये हमें टेढ़ा मेढ़ा दिखाई देता है, लेकिन ये टेढ़ा मेढ़ा नहीं है। अगर हम पट्टी से भी नापेंगे तो ये सारे अक्षर सीधी रेखा में ही है। इस चित्र की तरफ ध्यान से देखें, इस चित्र में लहरें तैयार हुई है, ऐसा हमें आभास हो रहा है। इस चित्र को भी ध्यान से देखें, अगर हम इसके बीच में थोड़ी देर ध्यान से देखते रहेंगे तो हमें ऐसा लगता है कि ये सारी गोलाकार आकृति घूम रही है। इस चित्र को ध्यान से देखें, यहाँ पे ये सारी रेखाएं सर्पिलाकार है, ऐसा हमें लग रहा है, लेकिन इसमें से हर एक रेखा ये एक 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 वृत्ताकार है, एक दूसरे से ये अलग है। इस चित्र में ये सारी रेखाएं सर्पिलाकार हैं, ऐसा हमें लगता है, लेकिन इसमें से हर एक रेखा ये एक अलग-अलग वृत्ताकार है। अगर हम इसमें से कोई भी रेखा ले, यहाँ पे उंगली मैंने रखी है और अगर यहाँ पे मैं ऐसा ये पेन घुमाता हूँ तो आप देखेंगे कि ये पूरा एक अलग वृत्ताकार है, ना कि सर्पिलाकृति है।
अब हम दृष्टि भ्रम का और एक एग्जाम्पल देखेंगे। इस चित्र को ध्यान से देखिए, इसमें हमें कितने रंग दिखाई दे रहे हैं? तो हमें चार रंग दिखाई दे रहे हैं, लाल, सफेद, काला और गहरा लाल। लेकिन इस चित्र के इस भाग में बैकग्राउंड में सफेद रंग होने के कारण ये लाल ही है, लेकिन यहाँ पे बैकग्राउंड में काला रंग होने के कारण ये हमें गहरा लाल दिखाई देता है। इस चित्र में तीन ही कलर्स है, लाल, सफेद और काला। इस चित्र को ध्यान से देखिए, अगर हम झट से इस चित्र की तरफ देखेंगे तो हमें चार अलग-अलग रंग यहाँ पे दिखाई देते हैं, हरा, सफेद, लाल और बहुत ही गहरा लाल। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर हम इस चित्र को ध्यान से देखेंगे तो इसमें तीन ही रंग है, हरा, सफेद और लाल। लेकिन इस तरफ लाल और हरे रंग एक दूसरे के आसपास होने के कारण वहां पे गहरा लाल रंग होने का हमें आभास होता है। इस चित्र में काले चौखटों के बीच में छोटे-छोटे सफेद गोले हैं, लेकिन अगर हम ध्यान से इस चित्र की तरफ देखेंगे तो हमें ऐसा लगता है कि सफेद गोलों की जगह पे काले गोले नाच रहे हैं। इस चित्र में काले चौखटों के बीच में सफेद रंग के छोटे-छोटे गोले दिखाई दिए हैं और उसके बीच में अलग-अलग रंगों की रेखाएं दी हुई हैं। लेकिन अगर हम इस चित्र को ध्यान से देखेंगे तो हमें ऐसा लगता है कि छोटे सफेद गोलों की जगह पे अलग-अलग रंगों के गोले नाच रहे हैं। इस चित्र को ध्यान से देखिए, इसमें अलग-अलग रंगों के अंग्रेजी शब्द दिए गए हैं। अगर हम इस अंग्रेजी शब्द को देखेंगे तो हमें ये अंग्रेजी शब्द का रंग पहचानना है, इन शब्दों को पढ़ना नहीं है और ये हमें फटाफट करना है। अगर आप ऐसा करने की कोशिश करोगे तो आप कभी अंग्रेजी शब्द पढ़ोगे या कभी उस शब्द का जो रंग दिया गया है वो रंग पहचानोगे। अभी तक हमने जितने चित्र देखे वो सारे चित्र हमारे दिमाग में एक तरह का भ्रम उत्पन्न करते हैं। हम बचपन से जो भी चित्र देखते हैं या जो भी अनुभव हमें आता है उसकी एक निश्चित आकृति हमारे दिमाग में बन जाती है और एकदम से हमारे सामने उस निश्चित आकृति के अलावा कोई अलग सा ही चित्र आ जाए तो हमारा दिमाग गड़बड़ कर देता है। हम नज़र से देखते कुछ और है और हमारा दिमाग कुछ अलग ही सोच देता है। इसे हम दृष्टि के माध्यम से देखते हैं, इसलिए इसे दृष्टि भ्रम कहते हैं और ये सारे खेल दृष्टि भ्रम के या Optical Illusion के हैं।